हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने Selective Learning Adda में। तो प्यारे बच्चों, आज हम देखने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसके बारे में हम बात करेंगे आपसे। आपको याद है हम किस पर बात करने वाले हैं? अरे ये तो अपना परावैद्युत है। क्या है? परावैद्युत, डायइलेक्ट्रिक्स। जो डायइलेक्ट्रिक्स मटेरियल होते हैं ना, परावैद्युत पदार्थ होते हैं, ये कुछ प्रॉपर्टी रखते हैं बिना बताए हुए। ये कहते हैं सर हम तो होते हैं कुचालक, लेकिन अगर किसी दिन हम वैद्युत क्षेत्र में पड़ जाएं तो हम वैद्युत क्षेत्र को भी कुचल के रख देते हैं। ठीक है, कैसे क्या होता है ना, ये पहली बात तो धारा तो प्रवाहित कर नहीं सकते हैं। जैसे ही इन्हें वैद्युत क्षेत्र में रखा जाता है, वैद्युत क्षेत्र में रखा जाता है तो ये वैद्युत प्रभाव को है ना ट्रांसमिट करते हैं। क्या करते हैं? ट्रांसमिट, छुक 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 छुक, क्या करते हैं? ट्रांसमिट करते हैं। ठीक है, तो यहां से समझ में आया, अच्छा ये कुचालक होते हुए भी है ना इलेक्ट्रिक फील्ड को क्या कर रहा है, शो कर रहा है। ठीक है, अगर ऐसा कुछ ये कर सकता है तो ध्यान रखना एक बात, इसमें हम आवेश को स्टोर करा सकते हैं। आवेश को क्या कर सकते हैं? बहुत ही ज़्यादा स्टोर करा सकते हैं। तो हम आज इसी पर बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले चलो समझते हैं इसके बारे में हम क्या स्टडी करने वाले हैं। तो देखो प्यारे बच्चों, यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे इसके प्रकार के बारे में। ठीक है, जो इसके प्रकार होते हैं दो प्रकार के होते हैं। अच्छा, जैसा कि मैंने आपको बता दिया यहाँ पर भाई, इसका जो <clears throat> इसका जो गुण होता है मैंने आपके सामने रख दिया। भाई वै-, वैद्युत परावैद्युत है ना, परावैद्युत पदार्थ क्या होते हैं? कुचालक पदार्थ होते हैं जो धारा का प्रवाह किए बिना, ठीक है, उनके प्रभाव को क्या करते हैं, एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर करते हैं। ये कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। तो इनके बारे में भी देख लेते हैं भाई, दो प्रकार के होते हैं। पहला आपका अध्रुवीय, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, Non Polar कहते हैं। दूसरा आपका सेकेंड, सेकेंड आपका है यहाँ पर क्या, ध्रुवीय परावैद्युत। क्या है ध्रुवीय परावैद्युत? देख लो <laughs> क्या है ये, देखो ना ध्यान से, क्या है ये, ध्रुवीय परावैद्युत है। और उसके बारे में हम बात करेंगे, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, Polar dielectrics कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? Polar dielectrics कहते हैं। अच्छा ये है, चलो इसी पर आज हम बात करते हैं। एक आपका क्या होता है ये, अरे देखो ना, एक आपका अध्रुवीय है और दूसरा आपका, दूसरा क्या है, ध्रुवीय। चलो पहले नंबर हम बात करेंगे किस पर, अध्रुवीय के बारे में। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पर हम देखने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए।
तो यहाँ पर देखिए आपका अध्रुवीय होता क्या है ये, तो ये कहता है सर हमारा जो पदार्थ है ना, मटेरियल है, इसका जो गुण होता है ना वो क्या होता है, ध्यान से सुने। मान लीजिए जो पदार्थ होंगे उसके अंदर क्या होंगे, अणु होंगे। अब भाई अणु के अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं और प्रोटॉन, जिसको हम कहेंगे धनावेश और ऋणावेश। क्या कहेंगे, धनावेश और ऋणावेश। अरे ये धनावेश बोला सर, हम जहाँ पर होते हैं वहीं पे माइनस वाला भी होता है, या जहाँ पे माइनस वाला होता है वहाँ पे प्लस वाला होता है, यानी कि दोनों की शादी हो गई है। क्या हो गई है, शादी हो गई है भाई, दोनों एक ही जगह रह रहे हैं। <laughs> ठीक है, तो यानी कि दोनों का जो सेंटर है ना, केंद्र है, एक ही जगह है। कहाँ पर है, एक जगह। ठीक है, तो ध्यान रखना ऐसे पदार्थ जिनका केंद्र धनावेश की बात हो या ऋणावेश की बात हो, दोनों एक ही जगह पर हो, उन्हें हम क्या कहते हैं, देखो ना, अध्रुवीय कहते हैं, Non Polar कहते हैं। अच्छा, इनकी जो खास प्रॉपर्टी होती है, इनके अंदर पी द्विध्रुव आघूर्ण का मान पहले से ही जीरो होता है। पहले से क्या होता है, जीरो, बाद में आ जाए कोई बात नहीं है, लेकिन पहले से क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है, और देखो पहले से जीरो यहाँ पे लिखा हुआ है, इन अणुओं के परिणामी एवं अस्थायी द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, नहीं होता। इसका मतलब P बराबर क्या होता है, जीरो। जो आप पढ़ते थे P बराबर क्या, Q into two L. देखो टू एल बीच की दूरी ही क्या है यहाँ पर, जीरो। जहाँ पे प्लस का है वहीं पे माइनस का है, तो दोनों के बीच की दूरी क्या है, जीरो है भाई, दोनों सिमट गए। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल हैं, N two, N two, O two, S two, C O two, C C L four. अच्छा, इसको कैसे समझेंगे एग्जाम्पल के थ्रू, तो पहले नंबर इसको समझ लेते हैं, फिर मैं आपको सारे पॉइंट्स क्लियर करा देता हूँ। ठीक है, आप किसी को भी अच्छे तरह से समझा ले जाएंगे, चाहे आपका भाई हो चाहे आपका दोस्त हो। ठीक है, हमें भाई ऐसे पढ़ना है कि भाई अपने भाई बहन को, दोस्त को, कोई भी पूछे सबको हम समझा ले जाएं, है ना। यहाँ पे ऐसे पढ़ना है पढ़ाने के लिए, ठीक है, तभी मजा आएगा। और आपका जब कोई मकसद ही नहीं होगा तो आप क्या करोगे, कुछ नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहले नंबर आपको समझ में आ, आना चाहिए, और ऐसे समझ में आए कि भाई किसी को समझाना है। जब किसी को समझाओगे तो आपको खुद याद हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर ये आपका ठहरा प्लस का, इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन होंगे। कहेगा सर हमारे तरफ तो चारों तरफ क्या है, इलेक्ट्रॉन है, हमके बहुत सही है, तो कोई दिक्कत नहीं। तो अब क्या होता है ना, अगर देखा जाए इन प्लस का, इस प्लस का केंद्र ये है और इस माइनस, इस इलेक्ट्रॉन का भी केंद्र क्या है, यही है। तो यहाँ पर सभी जो इलेक्ट्रॉन है ना, सभी इलेक्ट्रॉन का एक ही जगह पर केंद्र है, और ये यहाँ पे जितने भी प्लस होंगे उन सभी का केंद्र कहाँ पर है, एक जगह। तो ऐसे ही पदार्थ को हम क्या कहते हैं, Non Polar Dielectrics कहते हैं, यानी कि अध्रुवीय कहते हैं। क्या कहते हैं, अध्रुवीय। अरे देखो ना, इसको शो करने का तरीका ऐसे, जहाँ पे प्लस वहीं पे माइनस, या जहाँ पे माइनस वहीं पे प्लस, इसका ये शो मतलब शो करने का तरीका होता है। हम कहे अच्छा, अब हम देखना चाहते हैं तुम्हारे अंदर है ना कितना है ना तुम्हारे अंदर नाटक भरा हुआ है। चलो ड्रामा इसके अंदर है ना बहुत ज़्यादा, देखते हैं कौन सा ड्रामा है। अब क्या करते हैं, इसको ला करके है ना रख देते हैं वैद्युत क्षेत्र में। मान लीजिए इस साइड में आपका माइनस रखा जाता है और इस साइड में प्लस का चार्ज रखा जाता है। इधर माइनस माइनस देखो ना, इधर क्या माइनस माइनस और इधर क्या है प्लस प्लस। अरे ये तो खुश हो गया, कहा अच्छा, अरे इधर यार देखो गल, गलत हो गया, प्लस प्लस प्लस। जैसे इसको बीच में रखा ना, जैसे इसको बीच में रखा, ये ऐसे था, देखो ये ऐसे था, ये ये ऐसे था, पहले ऐसे गोल सा था, फिर ऐसे निकलने लगा ऐसे, मतलब इधर माइ इधर देखो, इधर आपका प्लस वाला खींचा क्योंकि माइनस की तरफ, और इधर वाला किधर खींचा भाई, माइनस वाला किधर खींचा, प्लस की तरफ। तो ये ऐसे हो गए, ऐसे हो गए, कैसे हो गए, ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, तो ये जो प्लस वाला है ना, ये इधर माइनस वाले साइड की तरफ खिंच गया, और ये जो जितने भी आपके निगेटिव वाले चार्ज थे ये मैक्सिमम रूप से किसकी तरफ खिंच जाते हैं, प्लस की तरफ खिंच जाते हैं। तो इनका जो शेप होता है ना, ऐसे अंडाकार हो जाता है। किस तरह से होता है, अंडाकार, ठीक है। इसी को हम कहते हैं पोलराइज्ड, या हिंदी में कहते हैं, क्या कहते हैं, ध्रुवण कहते हैं, ध्रुवण, अरे भाई ध्रुवण कहते हैं, ठीक है। हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हो ये है इसका इफेक्ट। अच्छा, एक खास प्रॉपर्टी और है इसका, क्या है बोलो, बताओ सर मुझे जल्दी से। अरे रुक जा यार, धैर्य तो रख। देखो इधर माइनस है, इधर प्लस है, तो बाहर वाले चार्ज की तरफ से एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, जनरेट होगा। एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, जनरेट होगा, ठीक है। इसको हमने नाम दिया ई वन। और अंदर वाले से पूछो यहाँ पे कितना है, ई टू है। और ध्यान से सुनना, यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड आया है ना <laughs> दोनों का बराबर है, लेकिन देखो विपरीत दिशा में है, ठीक है। इसलिए इनका जो नेट फील्ड आएगा ना अंदर, वो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो आपसे अगर भैया कोई पूछे अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है, तो जीरो होता है। क्या होता है, जीरो। क्यों जीरो होता है, कह दो एक बाहर वाला, बाहर वाले की और अंदर वाले का जो वैद्युत क्षेत्र है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, वो क्या है भाई, विपरीत दिशा में है। किस दिशा में है, विपरीत में है, ठीक है। और जब विपरीत में होंगे तब क्या होगा, वही होगा जो खुदा मंजूरी होगा, ठीक है, यानी कि जीरो होगा यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड। जब भी विपरीत में होते हैं तो माइनस कर देते हैं भाई, सिंपल सा। और दोनों सेम क्वांटिटी के हैं, यानी कि सेम मैग्नीट्यूड के हैं, तो दोनों का इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से जो नेट आएगा परिणामी, वो आपका क्या आएगा, जीरो आएगा, ई नेट। अगर मान लीजिए हम ई वन को प्लस लेते हैं, ई टू को क्या लेते हैं, माइनस, तो दोनों सेम क्वांटिटी हैं, इसलिए इनका जो माइनस करके आएगा वो क्या आएगा, जीरो आएगा। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। तो चलिए देखते हैं, कुछ और डायग्राम देखते हैं, इनके बारे में समझते हैं। मैं अभी इनके बारे में बात करूंगा, इनका कैसे जीरो होता है, इनका कैसे जीरो होता है, सारे सभी पर मुझे डिस्कस करने हैं, ठीक है। तो देखिए आप, तो आपके सामने ये ओपन हो रहा है एक बहुत प्यारा सा खूबसूरत सा डायग्राम। ये नहीं है, ये आपका दूसरा फोटो है, बात करेंगे इसके भी बारे में, ठीक है। इसको बीच में इसलिए डाल दिया था कि आप इसको थोड़ा देख लें, है ना। इसका जो यूज करते हैं हम इसमें करते हैं। कभी देखा है ऐसा कैपेसिटर है, कंडेंसर, ये आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में लगे होते हैं। तो समझ में आना तो चाहिए भाई, यूज कहाँ होगा, इसी के अंदर होता है। क्यों होता है? क्योंकि हमें क्या करना है, आवेश को ज़्यादा से ज़्यादा स्टोर करना है। क्या करना है? स्टोर करना है, ठीक है। तो आप सिंपल सा देखिए, ये वाला देखना, अभी इससे आपको, आपसे क्या है दुश्मनी है अभी इससे, आप क्योंकि इसके बारे में नहीं जानते हो। अभी हम इसके बारे में बात कर रहे हैं। देखिए ये जो प्लस है ना, इसी के नीचे क्या होगा, माइनस होगा, एक दूसरे के ऊपर है, ठीक है। इसलिए इनका क्या है कि, अ, इनका जो केंद्र है संपाती है, ठीक है। तो ये आपके जो मॉलिक्यूल होंगे क्या होंगे भाई, नॉन पोलर होंगे। क्या होंगे? Non Polar होंगे। अब सुनो, इनको जैसे हम वैद्युत क्षेत्र में रखते हैं, आप, आप कहोगे सर वैद्युत क्षेत्र कहाँ से आया? अरे देखो ना, ये प्लेट है, इसको हमने प्लस का चार्ज दे रखा है। कैसा चार्ज दे रखा है? प्लस का। और इसको काहे का दे रखा है? माइनस का दे रखा है, ठीक है। तो आपका एक इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जनरेट होगा और इसके अंदर ही अंदर एक इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे प्लस से माइनस की ओर, देखिए प्लस से माइनस की ओर। तो देखो बच्चों, यहाँ पर अंदर ही अंदर है ना, इसके विपरीत दिशा में एक क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो जाएगा। इसकी दिशा किधर है, प्लस से माइनस की ओर, ये ई वन हो गया, ई टू हो गया, है ना। तो ये एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट। ध्यान रखें, ये अंदर ही अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड अगर ये क्या कर रहे हैं भाई, बना रहे हैं, तो ध्यान रखना उसके अंदर हम ठोस ठोस के क्या कर सकते हैं, आवेश को स्टोर कर सकते हैं। यही इसका काम होता है, ठीक है। अभी हम इसके बारे में भी बात करेंगे। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पेज पर, मुलाकात करते हैं भाई दूसरे वाले पेज से। तो अगर आपको यहाँ तक अच्छे से समझ में आ रहा है तो आप ज़रूर, है ना, इस वीडियो को आप शेयर कर दें दबा के, खूब दबा के, ठीक है। और अगर अभी आप तक, अगर अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं कर रखे हैं तो यार जानते हो क्या करना है। चलो यहाँ पे बात करते हैं ध्रुवीय पोलर डाइलेक्ट्रिक्स क्या होता है। तो देखो यार, ये जो होता है ना, <laughs> ये ध्रुवीय परावैद्युत पदार्थ क्या होते हैं, ये कहते हैं कि यहाँ पर जो आपके ऋण आवेश होते हैं, एक भाई मॉलिक्यूल है, ये जो काम होता है ना मॉलिक्यूल के बीच में होता है। किसके बीच में होता है? मॉलिक्यूल के बीच में, यानी कि अणु के, अणु में होता है, है ना। ये सब चीज़ कहाँ पर देखा जाता है? अणु में देखा जाता है। तो मान लीजिए प्लस है, ये माइनस है। यहाँ पे बात यह है सीधी सीधी कि दोनों का जो केंद्र होता है ना अलग अलग होता है, एक जगह पर नहीं हो सकता है।
ठीक है, तो अब भाई अगर अलग अलग होगा केंद्र तो इनके पास एक द्विध्रुव आघूर्ण भी आएगा, ये प्लस का ये माइनस का है तो पी तो आएगा, पी जीरो होने वाला नहीं है। तो इनका जो द्विध्रुव आघूर्ण होता है पी अब जीरो होने वाला नहीं है, कुछ ना कुछ इसका मान होगा, ठीक है, हम निकाल लेंगे। जैसे आपसे कहूँ है ना एस टू, ये आपका एग्जाम्पल है, जैसे वहाँ पे हाइड्रोजन था अध्रुवीय में, तो आप कहेंगे सर इसको बताओ मुझे कैसे इसके केंद्र संपाती नहीं है। तो देखिए यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन शेयर कर रखे होंगे है ना, इनका और इनका जो केंद्र होगा, ठीक है, ये इसको इधर खींचना चाहेंगे, ये इसको इधर, जिस वजह से इनका पी क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। या अगर हम सी ओ टू की बात करें, सी ओ की नहीं सी ओ टू, दो ये जो होता है ना ये ऐसे होते हैं, अध्रुवीय की बात हो रही है अभी, ये माइनस है ये प्लस है, ये माइनस है ये प्लस है। अब प्लस वाले को ये भी खींचेगा ये भी खींचेगा, तो पी इसके पास कुछ बचा नहीं बचा ना। अच्छा, इसकी जो दिशा है माइनस से प्लस की तरफ शो करते हैं, माइनस से किधर, प्लस की तरफ शो करते हैं। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि भाई यहाँ पर जो आपका आ, ये है द्विध्रुव आघूर्ण है ना, इसमें तो जीरो होता है लेकिन इसमें जीरो नहीं होता है। हम इसी पर चर्चा करेंगे आज, ठीक है। तो देखो भैया, जैसे एस टू हो गया या एन एस थ्री की बात करें तो एन जो होता है ना, इसके पास कितने हाइड्रोजन होते हैं, तीन, कितने होते हैं, तीन। ये आपका लोन पेयर है, लोन पेयर एक निगेटिव चार्ज की तरह ट्रीट होगा, ठीक है, उसको ऐसे बनाते हैं। तो देखो ये ऐसे जाएगा भाई, ये नीचे की तरफ खींचेगा, नाइट्रोजन क्या है, निगेटिव एलिमेंट है, ठीक है, तो ये हाइड्रोजन की तरफ जाएगा, ठीक है भाई। जो पी की पी की जो दिशा आएगी ना वो निगेटिव से किधर आती है, पॉजिटिव की तरफ आती है, ठीक है। तो ये P1 हो गया, ये P2 हो गया, और ये आपका क्या हो गया P3। तो इन तीनों का एक परिणामी होगा कि नहीं होगा, जो नीचे की तरफ आएगा, तो P zero होने वाला नहीं है। ऐसे एच बी आर के साथ, सी ओ टू के साथ, एस सी एल के भी साथ सेम, ये सारे आपके क्या होते हैं, ध्रुवीय पदार्थ होते हैं। अगर कभी एग्जाम में आ जाए, बताइए ये निम्न कुछ ऑप्शन दे रखे हैं और इसमें से बताना है कौन सा ऑप्शन सही है ध्रुवीय के लिए, तो ध्यान रखें जिसका पी जीरो नहीं होगा, ठीक है, तो वो आपका क्या होगा, ध्रुवीय होगा। तो इनमें से आप कोई सभी एग्जाम्पल है ना, आप टिक मार सकते हैं इनमें से किसी एक पर। आइए समझते हैं इसके बारे में, ठीक है। इनके जो मॉलिक्यूल होते हैं कुछ ऐसा दिखते हैं, जैसे हाइड्रोजन है भाई, हाइड्रोजन क्या कर रखा है, जुड़ रखा है, ठीक है। ये देखो, ये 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 आपके क्या हैं, Non Polar हैं। यहाँ पे सी ओ टू की बात करें, इन सब के केंद्र क्या हैं, संपाती हैं। लेकिन अगर हम एस सी एल के पास जाएं तो सी एल कहेगा सर हमारा तो साइज ही बहुत बड़ा है हाइड्रोजन से, तो दोनों का केंद्र संपाती होने वाला नहीं है। ओ भाई, अगर पानी से बात करूं तो पानी कहेगा सर हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन से ये वाला हाइड्रोजन लटका है नीचे, ये वाला भी लटका है नीचे, तो इनका पी भी किधर आएगा, नीचे की तरफ आएगा। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि एक पी इधर आएगा, एक पी इधर आएगा, तो इन दोनों का परिणाम किधर होगा, नीचे होगा। तो पी भाई जीरो नहीं है, तो ये आपके क्या शो कर रहे हैं, Polar dielectrics, ठीक है, शो कर रहे हैं।
आइए नेक्स्ट देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये कहानी बना के जाता है हमारे साथ, ठीक है। कहानी कौन सी कहानी सर? तो देखो, अगर हम इस पदार्थ को ध्यान से देखना, अभी क्या है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, ये जो मॉलिक्यूल है ना, इसको किसी भी फील्ड में नहीं रखा गया है, तो ये तो ऐसे रैंडम तरीके से है ना, है। लेकिन किसी दिन मैं एक काम करूं, इस साइड में प्लस का चार्ज ऐसे देता चला जाऊं, प्लस का चार्ज, ठीक है, और इधर माइनस का, ठीक है, तो जैसे ये dielectric है ना फील करेंगे, फील का मतलब अरे चारों तरफ ऐसे सूंघने लगेंगे, अरे माइनस किधर गया प्लस किधर गया, तो माइनस वाला प्लस की तरफ हो जाएगा और जो प्लस वाला है ना वो किसकी तरफ हो जाएगा, माइनस की तरफ हो जाएगा, ठीक है। तो इसको तुरंत समझ में आ जाएगा कि हमारे ऊपर बल लगा, प्लस वाले पर माइनस की ओर और माइनस वाले पर प्लस की ओर, ठीक है। तो ये क्या होंगे भाई, एक दिशा में टिल्ट हो जाएंगे, एक दिशा में, यानी कि देखो आप सेकंड वाले फोटो में ये माइनस वाला इधर आना चाहता है, प्लस वाला इधर जाना चाहता है, आप देखो ध्यान से ये घूमना चाहते हैं, ठीक है। पहले ये ऐसे कुछ थे, ये इधर घूम गए, ये इधर घूमना चाह रहे हैं, ठीक है। अभी देखो ये इधर घूम जाएंगे, ये इधर घूम जाएंगे पूरी तरह से। तो आप देख रहे हो ना, इन अरेंज हो गए हैं। इस तरह से अरेंज होना ही इसको क्या कहते हैं, ध्रुवण कहते हैं। क्या कहते हैं भाई, ध्रुवण कहते हैं, ठीक है, polarisation कहते हैं। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। आगे देखते हैं इनके कुछ और एग्जाम्पल, ठीक है। यहाँ पर आप ये देखिए, अभी आपको जो मैंने समझाया, जैसे एच सी एल है, इसकी जो दिशा होती है माइनस से प्लस की तरफ होती है, भाई पी जीरो नहीं है, ऐसा कुछ होगा। ऐसे आपका भाई ये आपका क्या है, देखो ना क्या है भाई, ऑक्सीजन है, पानी है, पानी से ये दो मतलब ऑक्सीजन से हाइड्रोजन जुड़ रखे हैं, ये किसके मॉलिक्यूल हैं, वाटर के, ठीक है। ये बातें हमने कर चुके हैं। वही चीज़ है, ये आपके डाई डायलैक्ट्रिक्स हैं, Polar dielectrics, जब इनको वैद्युत क्षेत्र में रखा जाता है तो ये एक दिशा में अरेंज हो जाते हैं। ऐसे मान लीजिए इधर माइनस और इधर प्लस, अगर वैद्युत क्षेत्र की दिशा इधर है तो। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो प्यारे बच्चों आइए समझते हैं इनके कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स, ठीक है। ये बड़ा गजब का पॉइंट है, बहुत ही गजब। तो <clears throat> यहाँ पे सबसे पहले नंबर समझेंगे परावैद्युत सामर्थ्य, जिसको देखिए मैं पूछूं आपकी औकात कितनी है, आप कहेंगे सर मेरी औकात अब मैं तो बता नहीं सकता हूँ, लेकिन सबकी एक क्या होती है, औकात होती है, ठीक है। हम उसी लिमिट तक बात कर सकते हैं। सुन लो, अगर मैं आपसे बात करूं तुम्हारा है ना औकात तुम्हारे पापा के सामने कितना है, आप कहेंगे सर इतना है कि बस एक रिस्पेक्ट तक, अगर उससे ज़्यादा मैं औकात दिखाऊंगा तो मुझे तोड़ के रख देंगे, ठीक है। तो वो रिस्पेक्ट का जो मैक्सिमम, रिस्पेक्ट का जो मैक्सिमम, ठीक है, तुम्हारे अंदर ऊर्जा है, वही वही क्या है, सामर्थ्य है, ठीक है। तो ऐसे ये परावैद्युत पदार्थ होते हैं, ठीक है। ये कहते हैं सर अगर आप हमें इलेक्ट्रिक फील्ड में रखना चाहते हो, ठीक है, मान लीजिए इधर माइनस माइनस है और इधर आपके क्या है, प्लस प्लस है, ठीक है, इधर क्या है, प्लस प्लस। और जैसे एक आपका भाई रखा गया परावैद्युत पदार्थ, यहाँ पे हम Polar रखने जा रहे हैं, ठीक है, तो देखो ये आपका माइनस है और ये प्लस है, भाई प्लस वाला माइनस की तरफ टिल्ट हो जाएगा और नेगेटिव वाला पॉजिटिव की तरफ। अब अगर यहाँ पे देखिए वैद्युत क्षेत्र होगा ऐसे और ये बीच में ऐसे फंस गया है, अब ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बढ़ाऊं तो इस पर ऐसे बल लगेगा, ये खींचना चाहेगा, ये क्या करना चाहेगा, खींचना चाहेगा, ठीक है, अपने आप को ऐसे कर लेगा ये, देखो ध्यान से, इधर प्लस इधर माइनस। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ाते जाऊं, अब एक टाइम ऐसा आएगा ये कहेगा सर अब हमारी औकात से बाहर है, अगर आप इससे ज़्यादा अगर आप फील्ड बढ़ा दिए, इससे अगर ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करते हैं बढ़ा देते हैं, तो हम क्या करेंगे ना, खटाक टूट जाएंगे। तो जिस वोल्टेज पर हम टूटेंगे ना वही आपका भंजक विभवांतर होगा। तो टूटने से पहले वाला जो केस है अधिकतम वैद्युत क्षेत्र का जो अधिकतम मान है जिस पर वह भंजन की स्थिति में आ जाते हैं, टूटा नहीं है, भंजन की स्थिति में आ जाते हैं, ठीक है, उसी को हम क्या कहते हैं, परावैद्युत सामर्थ्य, ठीक है। आप लिमिट तक ही हो, अपने मैक्सिमम लिमिट में हो, अगर आप एक वर्ड्स भी निकाल देते हो पापा तुम्हारे धुल देंगे वहीं पे, यों यों, ठीक है। तो यहाँ पर I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आप भंजन की बात करूँ तो भाई थोड़ा सा इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ा दूँ इससे ज़्यादा, तो ये क्या होंगे ना, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड को बढ़ा दिया तो माइनस वाला अलग हो जाएगा, अलग नहीं होता है लेकिन आपको यही समझना है। ये कुल मिला के क्या करेंगे, इसकी तरह काम ही नहीं करेंगे परावैद्युत की तरह, ठीक है, अलग हो जाएंगे। तो इस वोल्टेज को है ना जिस पर ये अलग होना चाहते हैं, ठीक है, टूटना चाहते हैं, हैं एक दूसरे से, तो वो आपका क्या होगा, भंजक विभवांतर होगा। यहाँ पर इसके पॉइंट्स को भी देख लेते हैं, यहाँ यहाँ पर देख सकते हैं परावैद्युत पदार्थ है ना, जब इनको प्लेटों के बीच में रखा जाता है जिस वोल्टेज पर ये टूटना, भंजन होना प्रारंभ होने की स्थिति में पहुंच जाते हैं, तो उस वोल्टेज को हम क्या कहते हैं, भंजन विभवांतर कहते हैं। तो I hope ये सारे पॉइंट्स आपको समझ में आए हैं। इन सारे पॉइंट्स को आप ध्यान से है ना नोट कर लो, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको अगर ये अच्छा, लेक्चर अच्छा लगा हो तो आपसे मिले, आप इस वीडियो को लाइक करें और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। वो उसमें हम क्या कर रहे करेंगे भाई, उसमें हम बात करेंगे संधारित्र क्या होता है उसके सिद्धांत को देखेंगे, समांतर प्लेट संधारित्र की वजह से है ना, कैपेसिटेंस कितना होगा, उसका संधारित्र का व्यंजक क्या आएगा, उस सारे उन सभी चीज़ों के बारे में हम क्या करेंगे, डिटेल में बात करने वाले हैं आपसे। तो आप हमारे साथ बने रहिए और मौज मस्ती के साथ इस क्लास को हम आगे बढ़ाते रहेंगे। बस आप हमारे साथ रहिए, बस मज़ा आ जाएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। चलिए, thank you for watching this video.